टाइम देख रहे हो ना, 5:38 हो गया है और हमको 5:30 तक वहाँ हर हाल में पहुँच जाना था।
So hey guys, welcome back to the channel. तो आज का जो इंट्रो हो रहा है ये मोटो ब्लॉग के साथ हो रहा है, क्योंकि मैं लेट हो चुका हूँ। जैसा आपको मैंने बताया कि 5:38 हो गया और मुझे 5:30 तक वहाँ पहुँच जाना था। तो इंट्रो हमारा यहाँ से हो रहा है। तो चलिए चलते हैं, सबसे पहले जल्दी जल्दी पेट्रोल डलवाते हैं, फिर उसके बाद आगे का काम शुरू करते हैं।
260 रुपये। थोड़ा लेट उठते हैं आप लोग हैं।
काहे? खा पी के आए, नहा धो के आए और।
अच्छा आप उठे हो? अच्छा नहा धो लिया, क्या बात है।
तो अभी हमको पहुंचना है मोती झील कारगिल पार्क के सामने। तो वहां पे Free spirit riders करके एक कानपुर का ग्रुप है, बाइकर्स वालों का ग्रुप है, जो संडे संडे राइड करते हैं और मंथ में भी एक बार राइड करते हैं। ओपन राइड थी, मतलब कोई भी बाहर का बंदा भी ज्वाइन कर सकता है इस राइड को। तो मैंने ज्वाइन कर लिया। जो ये ग्रुप है इसका इंस्टाग्राम हैंडल मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, तो वहाँ से जाके अगर आप ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं या कोई भी क्वेरी है तो वहाँ से जाके उनसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं।
ये देखो नींद में सो के चल रहा है और ये गाड़ियां खड़ी हैं कुछ, I think यहीं लगानी है। काफ़ी बाइकर्स आ गए हैं और मेरे ख्याल से अपनी एक स्कूटी है जो इन सबके बीच में, बाकी सबके पास बाइक है जैसे आप देख रहे हो। और कुछ लोग गियर्स भी पहने हुए हैं। तो चलो सामने से आपको दिखा देते हैं। ये सारे बाइकर्स, जितनी सारी बाइकें खड़ी हैं उसमें केवल अपने पास केवल एक जो है वो स्कूटी है। तो चलो कोई नहीं, काम करेंगे पैसा कमाएंगे तो आगे नियर फ्यूचर हम भी बाइक ले लेंगे। तो I think वहाँ से स्टार्ट होगी और ऐसे करते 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 अपनी स्कूटी अलग ही लग रही है। कोई नहीं, यहाँ पे इसके बाद फिर ये अभी दो कुछ बाइकें जाके पीछे लग जाएंगी। आप मेरे पीछे देख रहे हो बहुत सारे बाइक्स आप खड़ी हुई देख रहे हो। तो बस सब लोग रेडी हैं, निकलने वाले हैं।
जो ये अपनी Group ride है इसका स्टार्टिंग पॉइंट है मोती झील और ये ख़त्म होगी जाके सिकंदरा में, जो एक कंचन ढाबा है वहाँ पे। कानपुर से सिकंदरा की दूरी लगभग 70 से 75 किलोमीटर है। सिकंदरा आपको पड़ता है औरैया के पास। अप एंड डाउन अगर आप जोड़ लेंगे तो ये राइड हो जाएगी 150 किलोमीटर की। ये राइड बहुत ही बढ़िया होने वाली है।
आज का जो मौसम है वो बहुत ही साफ़ है, तो धूप बहुत तेज़ निकली हुई है और ये राइड बहुत ही बढ़िया हो रही है। मेरी स्कूटी के आगे आप देख रहे हो बुलेट चल रही है और पीछे R15 और KTM गाड़ियाँ चल रही हैं। तो आप समझ सकते हो इन गाड़ियों के पीछे अपनी स्कूटी इनके साथ कम्पीट कर रही बहुत बड़ी बात है। कि आप जानते हो स्कूटी और जो बाइक्स हैं 250 सीसी 400 सीसी इनका कोई मेल नहीं है, लेकिन फिर भी मेरे अंदर पैशन है तो मैंने ये राइड ज्वाइन करी, आखिरी तक ये राइड कंप्लीट करूँगा। अभी अभी 12 जो टोल प्लाजा इसको क्रॉस किया है, अभी थोड़ा सा आगे बढ़ के हम राइट ले लेंगे। अगर सीधे चले जाएंगे तो आगे झांसी पहुंचेंगे, लेकिन हमको जाना है राइट। अपनी डेस्टिनेशन के पास हम लोग पहुंचने ही वाले हैं और बहुत ही मज़ा आ रहा है। और मैंने कुछ फ़ोटोएँ भी खींची हैं तो वो आपको इंस्टाग्राम में मिल जाएंगी। तो अगर आप लोगों ने अभी तक मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो नहीं किया तो जल्दी से जाके फॉलो कर लो, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
तो इधर एक कंचन ढाबा है, तो यहाँ पे हमारी डेस्टिनेशन थी, तो यहाँ आके रुके हैं। तो अभी आ गए हैं इधर सिकंदरा शायद बोलते हैं इसे, वो सामने कंचन ढाबा है, उधर से सारे राइडर्स निकल के इधर से आएंगे। तो एक अच्छी सी अभी आप वीडियो देखना।
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion,
अपनी डेस्टिनेशन में पहुंच गए और वहाँ पे चाय आय पी गई, कोल्ड ड्रिंक हुई और बहुत मज़ा आया। और मुझे कुछ गिफ्ट्स भी मिले हैं तो वो आप देखिए।
staring down the barrel, waiting for the final gates to open. To
बहुत सारे लोग आए थे, उनसे बातचीत हुई, अच्छा लगा, क्योंकि अभी तक तो मैं अपना सोलो ही करता था। जो ये फ्री स्पिरिट राइडर्स ग्रुप है, इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि आपके पास बाइक नहीं है कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपके पास स्कूटी है फिर भी ये आपको राइड कराएंगे, ज्वाइन कर सकते हैं। कोई बाउंडेशन नहीं कि आपके पास बाइक होनी चाहिए तभी आप इनके साथ राइड कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं। जैसे आपने देख लिया मेरे पास स्कूटी थी, बाइक नहीं थी, मैंने इनसे बताया कि मेरे पास स्कूटी, तो उन्होंने कहा कोई दिक्कत नहीं, आप आइए।
a new tomorrow, moving with the motion. Follow.
अगर आप लोग को यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मैं आपसे मिलता हूँ बहुत जल्दी एक नेक्स्ट वीडियो में और ऐसा ही बढ़िया बढ़िया कंटेंट आप लोग के लिए लाता रहूँगा। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हमेशा हेलमेट पहन के गाड़ी चलाएं।
Story of my life, you run, but I need you in my life. I've been told.